आप कहीं भी payment करते हैं तो कई बार आपने QR code scan किया होगा payment के लिए तो हर जगे इन दिनों QR code होता है जहां आपको payment करना होता है चाहे चाहे की ठपरी हो या फिर बड़े से बड़े mall में चले जाएं आपको एक option payment का होता है जहां आप QR code scan करके payment करते हैं और यह काफी easy और legitimate तरीखा है बड़ जो scammers हैं इसी QR code को use करके manipulate करके डोगों को ठग रहे हैं काफी तेजी से इन फैक्ट लास्ट मंथी FBI ने जो US की एक बड़ी investigative agency है उसने एक advisory जारी की थी जिसमें FBI ने बताया था कि QR code scam काफी तेजी से बढ़ रहा है और उसे बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए तो मैं आपको सबसे पहले तो यह बता दूँ कि QR code scam हो किस तरीके से रहा है mode of operation क्या इनका, scammers का तो scammers क्या करते हैं कि आप कहीं भी जाएं तो QR code आपको दिखता है कहीं चिपका हुआ होता है, कहीं रखा होता है तो QR code को manipulate करना काफी easy है उसमें छोटा सा कोई sticker लगा करके या फिर पूरा का पूरा QR code का sticker बदल करके अराम से इसे manipulate किया जा सकता है और जैसे ही कोई phone से scan करता है उसे उसका phone hack हो जाता है सुनने में आपको वेग लगेगा लेकिन ये सच है मैं बताता हूँ वो कैसे क्योंकि QR code पे जब आप scan करते हैं तो कौनसी website open होने वाली है ये आपको नहीं पता होता ये बिल्कुल surprise की तरह होता है ये कौनसी website खुलेगी तो जैसे ही कई बार ऐसी websites को design किया जाता है कि वो सिर्फ आपके browser में जाकर open होने के बाद ही जो आपके phone का data है या फिर जो sensitive login credential है वो fetch करके hacker को भेज देते है website कई बार ऐसा होता है कि आप जैसे website open करने के लिए या फिर आप normally कोई QR code scan कर रहे हैं लेकिन आपके phone में malware download हो सकता है automatically बिना किसी चीज़ को click किये हुए तो direct malware भी आपके phone में install हो सकता है तो एक बार अगर phone में आपके malware install हो गया तो उसको हटाना तो मुश्किल होता ही है साथ ही जो आपकी call details हो गया है message हो गया है या फिर कोई भी chats हो हो गए वो आराम से hackers के पास जा सकते हैं यहां तक की जो bank accounts के credential होते हैं वो भी चले जा सकते हैं यह तो हो गया एक तरीका की manipulate करके कहीं पर रखा हुआ है QR code उसको कोई दूसरा उसके जगे पर QR code लगा करके कई बार cyber criminals ऐसा करते हैं लेकिन एक और तरीका है वो तरीका है email वाला तो इन दिनों आपने नोटीस किया हो कि Gmail पे कई सारे tab बने हुए होते हैं जिसमें जो social वाले tab अलग होते हैं spam वाले tab अलग होते हैं या फिर जो भी आपको transaction alert होता है वो एक elect tab में आता है लेकिन QR code से जो scam हो रहा है वो primary tab पे आ रहा है वजह ये है कि QR code के अंदर वो जो website उन्होंने लगा रखी है जो malicious website है जिसको cyber criminals पे तयार किया है वो आराम से primary tab में आ सकता है क्योंकि वो QR code के अंदर है वो direct link नहीं है तो शायद Gmail भी इस चीज को filter नहीं कर पा रहा है तो उसी वजह से primary में जब आ रहा है तो लोग आराम से open कर रहे हैं बिना किसे डर के कि ये कोई legit mail होगा और उसे open करते हैं और QR code scan करके अपना काफी नुकसान करा बैठते हैं ऐसा incident हमने पहले भी कई बार देखा है और यही वजह है कि FBI को इस चीज को लेकर के advisory जारी करनी पड़ी कि आप QR code scam से बचें और ये जो 3-4 बाते उन्होंने बताई हैं उनको follow करें जिनमें से एक बात ये भी है कि आप कहीं भी QR code scan ना कर लें पहले make sure हो लें कि वो legitimate है या नहीं इसी तरीके से अगर mail पे आ या फिर message पे कोई QR code भेज रहा है और कह रहा है payment कर दो आप सोचेंगे कि उसको tap करने से payment हो जाएगा लेकिन ऐसा नहीं है कई बार आपके phone में malware भी install हो सकता है और सबसे बड़ी problem ये भी है कि इन दिनों सिर्फ camera app open करते ही QR code scan हो जाता है और वहाँ पे आपको एक website का नाम दिखता है तो वो भी आप देखें कि कौन सी website का नाम दिख रहा है क्लिक करने से पहले किसी किसी app में direct QR code scan करने से ही वो website load होने लगती है और आपको तब पता भी नहीं चलता है कि कौन सी website load हो रही है जब तक आप उपर tab में URL box में जाकर के नहीं देखते हैं तो आप कुछ चीजों को ध्यान में रख करके QR code scam से बच सकते हैं क्योंकि अब ही हो सकता है कि ये early हो क्योंकि last month वो FBI ने भी advisory जारी करी थी कि US में ऐसा हो रहा है इंडिया में भी मैंने कई incidents ऐसे सुने है QR code scam को ले करके काफी पहले मुझे याद है एक दो साल पहले इससे ले करके मैंने एक video बनाया था लेकिन अब ये चीज तीजी से फैल रही है क्योंकि बहुत सारे जो तरीके हैं hacking के scam करने के वो लोगों को पता चल रहा है लोग aware हो रहे हैं इसी वज़ा से नए नए तरीके जो cyber criminals हैं वो लेकर क्या रहे हैं तो आपको इन सब चीजों से बचना है और मैंने जो बताया उस इसको आप follow कर सकते हैं